दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से हम किसी भी स्टोक की fundamental analysis कर सकते हैं तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि fundamental analysis का क्या मतलब होता है fundamental analysis में आप value investing करते हैं value investing में आपको सिर्फ इतना ध्यार रखना है आप जो भी stock buy कर रहे हैं या वो स्टोक की interesting value से उपर buy कर रहे हैं या फिर नीचे buy कर रहे हैं value investing आप तब करते हैं जब आप किसी भी acid को उसकी interesting value से कम में buy कर लेते हैं fundamental analysis में सबसे पहली और important चीज value investing है उसके बाद आपको कुछ ratios को ध्यान में रखना है पहला PE ratio, दूसरा PB ratio, तीसरा debt to equity ratio और चोथा crunch ratio तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम इन ratios को समझ लेते हैं PE ratio जिसे हम price to earning ratio बोलते हैं जिससे हमें पता चलता है कौन सा share सस्ता है या फिर कौन सा share महंग है जैसे मालीजी कोई ABC कमपनी है जिसका price अभी 1000 रुपे है और उसकी earning 100 रुपे है इसका मतलब हम 100 रुपे कमाने के लिए company को 1000 रुपे दे रहे हैं एक और example से समझ लेते हैं जैसे कोई XVG कमपनी है जिसका price अभी 2000 रुपे है और उसकी earning 100 रुपे है यानि हम 100 रुपे कुमाने के लिए कंपनी को 2000 रुपे दे रहे हैं ABC कंपनी का PE ratio में 10 देखने को मिलेगा और XVG कंपनी का PE ratio में 20 देखने को मिलेगा इसका मतलब मैं ABC कंपनी को उसकी yearly earning से 10 गुना ज़्यादा पैसा दे रहा हूं और XVG कंपनी को उसकी yearly earning से 20 गुना ज़्यादा पैसा दे रहा हूं PE ratio कंपनी की future earning के उपर depend करता है PE ratio आपको कई कंपनी की पर 10, 20, 50 जा फिर 100 से भी ज़्यादा देखने को मिलेगा जैसे ABC कंपनी की per year earning पहले 80 रुपे थी फिर 90 रुपे वी फिर 100 रुपे वी इसका मतलब कंपनी दिरे दिरे ग्रोव कर रही है और XVG कंपनी की earning पहले 20 रुपे थी फिर 50 रुपे वी फिर 100 रुपे वी इसका मतलब कंपनी तेजी से ग्रोव कर रही है और XVG company का PE ratio आपको high देखने को मिलेगा और ABC company का PE ratio आपको low देखने को मिलेगा अगर हम market के साबसे देखें जो बड़ी companies होती हैं उनका PE ratio हमेशा आपको ज़्यादा ही देखने को मिलेगा जैसे जैसे company grow करती है उसका PE कम होता रहता है तो बात करते हैं PB ratio के बारे में PB ratio का मतलब होता है price to book value ratio लेकिन PB ratio होता क्या है? share price upon book value for share share price वो होता है जो इस वक्त market में share का price चल रहा है और book value का मतलब होता है acids minus liabilities acids वो होते हैं जिन से company के पास पैसा आता है اور liabilities वो होती हैं चिनको company ने पैसा देना होता है example के लिए कोई ABC company है जिसके पास 100 रुपे के acids हैं उसके उपर 50 रुपे की liabilities है तो acids minus liabilities बचे 50 अब जो 50 रुपे बचे हैं वो उनके हैं जिन्होंने share को buy किया हूँ है यानि यो shareholder है book value का मतलब ये भी होता है अगर कल को company बंदो जाती है तो हमें क्या मिलेगा इस case में shareholders को 50 रुपे मिलेंगे ये थी total book value लेकिन हमें चाहिए book value पर share है इसे निकालना बिल्कुल simple है book value जो 50 रुपे थी इसे total share से divide कर दीजिए जैसे इस case में हमरे पास total share 10 है और book value पर share 50 है तो आपको 50 को 10 से divide कर देना है तो हमारी book value पर share हो गई 5 लेकिन अब हम price to book value कैसे निकाले यानि PB कैसे निकाले तो अगर market में share का price 20 रुपे था तो हमें ये वाला formula यूज करना पड़ेगा share price 20 रुपे divide by book value पर share तो book value पर share हमारी 5 थी तो जब हमें इसे divide करेंगे तो हमारा PB आ जाएगा 4 का इस तरीके से हम PB ratio निकाल सकते हैं तो बात करते हैं debt to equity के बारे में debt to equity ratio से मैं पता चलता है company के उपर कितना कर जाए debt to equity ratio का formula होता है total debt divided by total equity जैसे कोई ABC कमपनी है जिसके उपर 15,000,000 का debt है और 10,000,000 की equity है जब हम इसे divide करेंगे तो answer आ जाएगा 1.5,500,000 परतीशत वैसे अगर आपको किसी company को उपर कोई भी debt नहीं देखने को मिलता तो वो सबसे बढ़ी है तो बात करते हैं current ratio के बारे में current ratio का मतलब होता है current acids upon current liabilities जैसे कोई ABC company है जिसके पास 20 क्रोड के acids है और उसके उपर 10 क्रोड की liabilities है तो company का current ratio आजाएगा 2 का तो अब आपको fundamental analysis में तीसरे नमबर पर balance sheet को चेक करना है बहुत सारे लोगों को लगता है कि company की balance sheet को पढ़ना बहुत मुश्किल काम है लेकिन वीडियो के साथ एन तक बने रहना हम सबी चीजों को simple तरीके से समझेंगे जो चीज company बेच रही है उसे हम sales कहते हैं और जो बच रहा है company के पास इसके बाद उसे हम profit कहते हैं sales को top line और profit को bottom line कहते हैं आपको सबसे पहले देखना है कि company की sales हर साल बढ़ रही है इसके बाद आपको profit देखना है कि company का profit हर साल बढ़ रहा है या फिर नहीं इसके बाद आपको company के assets और liabilities को check करना है company के assets हर साल बढ़ने चाहिए और liabilities कम होनी जाहिए अगर ऐसा हो रहा है तो company अच्छा कर रही है इसके बाद last में आपको company का cash flow चेक करने अगर company के पास cash होगा तो भी company आने वाले time में grow करेगी इसलिए आपको company का cash चेक करने company की balance sheet में बस आपको इन चीजों को ही चेक करने company की balance sheet आप ticker tap app से easily download कर सकते हैं तो इस तरीके से आप किसी भी stock की fundamental analysis कर सकते हैं फिर मिलेंगे ऐसी एक नहीं interesting वीडियो के साथ